चलिए सिखते हैं Google Classroom पे एक PDF फाइल को as an assignment कैसे upload करें तो फाइल को कोलेंगे सबसे पहले फाइल कोल के जो शेर बटन है आपके मोबाईल पे उसे टैप करेंगे शेर पे मैंने टैप किया शेर करने के बाद ये options आपके सामने आए है different options हैं इसमें से मैंने classroom का option लिया किया है और वहां पे मैं attach to assignment करूँगा यहां पे assignment की list मुझे दिखाई दे रही है इस पे टैप करूँगा और टैप करने के बाद मेरी file जो मैंने अभी upload करने कोशिश किया है वो upload हो रही है और file मेरी attach हो गई है यहां पे handling का option है और इस पे हम tap कर देंगे यह यहाँ पूछ राह एकेíb रिसमिट कर दें तो resubmit कर दीजिए submit करने के बाद on submit और करने के बाद फिर से यह पुछता है कर resubmit कर देण तो मैंने submit करके आज submit किया था और फिर से रही submit किया है तो आप देख सकते हैं आपका जो काम है वो submit हो गया है right lower corner में आपके सामें hand in ये आपका काम hand in हो गया है